गुड इवनिंग हमारे Class-10 के प्यारे बच्चों। आज हम लोग चलेंगे जो आपका Supplemtary Reader का सातवां चैप्टर चल रहा है TheNecklace। आज हम लोग TheNecklace का Short Answer Type Question देखेंगे प्यारे बच्चों। इसमें जितने भी आपके Short Answer Type Question दिए हुए हैं, आज हम लोग सभी Short Answer Type Question का उत्तर देखेंगे। और इसके पहले इस चैप्टर का हमने हिंदी एक्सप्लेनेशन मीन्स हिंदी व्याख्या कर चुके हैं और इसके साथ साथ अभी तक आपका प्रोज का सात चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। पोइट्री वाले सेक्शन में प्यारे बच्चों आपकी आठ पोएम कंप्लीट हो चुकी है और Supplemtary Reader में आपके छह चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो चुके हैं। ये आपका सातवां चैप्टर चल रहा है। यदि इसमें से आपका कुछ भी छूटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए। प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी है UP Board Class-10 English new syllabus करके आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी है। उसमें सारी क्लासें एक शेड्यूल वाइज लगी हुई हैं। जैसे अप्रैल से सारी क्लासें चली हुई हैं, सारी क्लासें एक शेड्यूल वाइज लगी हुई हैं। तो जहां से भी आपका छूटा है आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों जल्दी से हम लोग आज की टॉपिक से कनेक्ट होते हैं। TheNecklace के Short Answer Type Question पे जल्दी से हम लोग चलते हैं। यहाँ पर देखिए आपका एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन दिया हुआ है। एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन में आपका पहला क्या दिया हुआ है, Short Answer Type Question दिए हुए हैं। और पहले Short Answer Type Question पे चलने से पहले इसका जो है देखिए ऊपर क्या दिए हुए हैं, answer the following question is not more than 25 words. Means जो आपको उत्तर लिखने हैं वही 25 शब्द से अधिक नहीं होने चाहिए। आप लोग बार बार कहते हो कि सर 25 शब्द नहीं हुए, 25 शब्द से कम में हुआ है। प्यारे बच्चों इसमें दिया क्या है कि is not more than 25 words, 25 शब्द से अधिक नहीं होने चाहिए, कम में हो सकता है। आपका उत्तर अगर 10 वर्ड में भी कंप्लीट हो जा रहा है तो आप 10 वर्ड में ही कंप्लीट करेंगे। आपको 25 शब्द से अधिक नहीं लिखना है, बस आपको इस बात को ध्यान देना है। कुछ तो उत्तर ऐसे भी मिलेंगे जो 25 से ज्यादा भी शब्द में चले जाएंगे, तो आपको शब्दों पे नहीं जाना है, बस आपका उत्तर परफेक्ट होना चाहिए Short Answer Type Question में, इस बात को आप समझते रहना। तो प्यारे बच्चों हम लोग पहले क्वेश्चन पे चलते हैं और पहले क्वेश्चन पे चलने से पहले एक ही बात कहेंगे, जो भी बच्चों चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और Class-10 के सभी बच्चों वीडियो को शेयर और करेंगे। प्यारे बच्चों ये आपकी जिम्मेदारी है। तो पहले क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। Why Matilda borrowed TheNecklace, means Matilda ने जो है हार को क्यों उधार लिया हुआ था, नेकलेस जो उन्होंने लिया हुआ था उसे उधार बारो क्यों लिया हुआ था, तो उसे जो है एक पार्टी में पहनना था, इसीलिए जो है उसने बारो किया हुआ था। तो वही क्वेश्चन पूछे हुए हैं, why Matilda, Matilda borrowed TheNecklace, means Matilda ने हार को उधार क्यों लिया हुआ था। तो जल्दी से हम लोग पहले, प्यारे बच्चों पहले क्वेश्चन के उत्तर की तरफ आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए आपका Supplemtary Reader लिखा गया है, Chapter-7 TheNecklace Class-10 UP Board English Short Answer Type Question. YouTube हो गया आपका Diamond Academic Classes, आपके चैनल का नाम क्या हो गया, Diamond Academic Classes. तो प्यारे बच्चों यहाँ पर देखिए आपका पहला क्वेश्चन दिए हुए हैं। देखिए आपका पहले क्वेश्चन का एकदम सटीक सा उत्तर लिखा गया है। पहला क्वेश्चन क्या पूछे हुए हैं, why Matilda borrowed TheNecklace, means Matilda ने जो है नेकलेस को उधार क्यों लिया हुआ था। तो सीधे से इसका उत्तर क्या हो जाएगा, Matilda borrowed TheNecklace, means Matilda ने जो है नेकलेस को उधार लिया हुआ था, मीन्स हार को उधार लिया हुआ था। टू वियर मीन्स पहनने के लिए, एट अ पार्टी मीन्स एक पार्टी में, एक पार्टी में पहनने के लिए उसने हार को क्या किया हुआ था, उधार लिया हुआ था। ये हो गया आपका पहले क्वेश्चन का एकदम सटीक सा उत्तर हो गया। सीधे क्या लिख दोगे पहले क्वेश्चन का उत्तर, Matilda borrowed TheNecklace to wear at a party, means माटिल्डा ने जो है हार को उधार लिया हुआ था to wear at a party means एक पार्टी में पहनने के लिए उसने हार को उधार लिया हुआ था। तो प्यारे बच्चों ये हो गया पहले क्वेश्चन का आपका उत्तर हो गया। अब हम लोग बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं दूसरा क्वेश्चन आपका है क्या। यहाँ पर देखिए आपका दूसरा क्वेश्चन दिए हुए हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या है जल्दी से देखिए। How TheNecklace become a big problem for her means वह हार उसके लिए बहुत बड़ी समस्या कैसे बन गया। How TheNecklace becomes means कैसे वह हार बन गया, अ बिग प्रॉब्लम मीन्स एक बड़ी समस्या बन गया, फॉर हर मीन्स उसके लिए, उसके लिए जो है वह हार कैसे एक बड़ी समस्या बन गया था। एक क्वेश्चन नंबर दो में पूछे हुए हैं। तो जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो के उत्तर की तरफ बढ़ते हैं कि वह हार उसके लिए कैसे समस्या बन गया था। कैसे समस्या बना था आपको पता है, वह हार खो गया था इसलिए उसके लिए समस्या बन गया था, क्योंकि उसे नया हार खरीद कर देना पड़ा था, तो यही समस्या बनी हुई थी ना। तो ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दो का उत्तर हो जाएगा। अब जल्दी से हम लोग इसे रिटर्न में देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो का उत्तर किस प्रकार से लिखेंगे। यहाँ पर प्यारे बच्चों आपको क्वेश्चन नंबर दो दिख रहा होगा, how TheNecklace becomes a big problem for her means necklace कैसे उसके लिए एक बड़ी समस्या बन गया था। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, She accidentally loses the necklace means वह जो है एक्सीडेंटली मीन्स दुर्घटनावश या फिर संयोगवश कर सकते हो, वह संयोगवश क्या कर चुकी थी जो है लूजेस मीन्स खो चुकी थी, TheNecklace मीन्स उस हार को मीन्स वह संयोगवश जो है दुर्घटनावश उस हार को खो चुकी थी। So it becomes a big problem for her, इसलिए वह, वह यह हार उसके लिए एक बड़ी समस्या बन गया था। Unable to find the, uh, diamond necklace means unable to find means असमर्थ होकर के, असमर्थ होकर के उस डायमंड नेकलेस को पाने में असमर्थ होकर के the Liesel, Liesel had to replace it with a new one means Liesel ने जो है उसे रिप्लेस किया हुआ था, मीन्स उसके बदले में एक नया हार उसे क्या किया हुआ था, दिया हुआ था, मीन्स उसके बदले में उसने एक नया हार लिया था और उसे क्या करने के लिए, देने के लिए। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर दो का उत्तर। तो क्वेश्चन नंबर दो का सीधे से सटीक सा उत्तर क्या हो जाएगा, she accidentally loses the necklace so it becomes a big problem for her. Unable to find the diamond necklace, the Liesel had to replace it with a new one. Means Liesel ने इसे क्या किया हुआ था, एक नए से रिप्लेस किया हुआ था, अर्थात उसके बदले में उसे ने एक नया हार खरीद करके दिया हुआ था और इस प्रकार से वह नेकलेस उसके लिए क्या बन गया था, समस्या बन गया था। तो प्यारे बच्चों ये हो गया क्वेश्चन नंबर दो का उत्तर हो गया। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन क्या है। यहाँ पर देखिए आपका क्वेश्चन नंबर तीन दिया हुआ है प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर तीन क्या है, Why did she always get angry with her husband, वह अपने पति से क्यों हमेशा गुस्सा रहती थी, मीन्स गुस्सा करती थी। Why did she always get angry, वह हमेशा गुस्सा क्यों रहती थी, विथ हर हस्बैंड मीन्स अपने पति से, अपने पति से वह हमेशा क्यों गुस्सा रहती थी। एक क्वेश्चन नंबर तीन में पूछा हुआ है। तो जल्दी से हम लोग चलते हैं प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर तीन के उत्तर की तरफ आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर देखिए आपका क्वेश्चन नंबर तीन दिया हुआ है, why did she always get angry with her husband, means वह अपने पति से हमेशा गुस्सा क्यों रहती थी। तो क्या हो जाएगा इसका उत्तर, क्या हो जाएगा, Matilda was a pretty young lady, means Matilda जो है एक सुंदर सी नौजवान सी क्या थी, लेडी थी, मीन्स स्त्री थी, but belong to a poor family, लेकिन बिलोंग करती थी मीन्स, अ, जो है वह संबंध रखती थी to a poor family, means एक गरीब परिवार से वह संबंध रखती थी। She was married to a petty clerk, वह एक साधारण से तुच्छ से क्लर्क से शादी कर ली। Her poverty and lack of recognition made her angry and unhappy. Her poverty means उनकी गरीबी, and lack of recognition means और पहचान की कमी, made her angry and unhappy, यही चीजें उसे क्या बना देती थी, एंग्री बना देती थी मीन्स क्रोधित बना देती थी, एंड अनहैप्पी बना देती थी मीन्स अप्रसन्न बना देती थी। मीन्स वह अपने पति से क्यों अप-, अप्रसन्न रहती थी, क्योंकि जो है उसका पति क्या था, गरीब था और लैक ऑफ रिकॉग्निशन था, मीन्स पहचान की कमी थी, वह एक पहचान अपनी नहीं बना पाया था। तो इसलिए जो है क्योंकि इसे चाहिए था एक वेल, वेल वेल्दी वाला जो है मीन्स एक अच्छा धन संपत्ति वाला पति चाहिए था जो इसकी सुंदरता को बढ़ावा दे सके, जो इसके क्रीम पाउडर का खर्चा उठा सके बढ़िया सा, इसके सजने धजने में ख-, जो है काम उसका दे सके, ऐसा पति इसे चाहिए था जो इसके फाइव स्टार होटल में चाय पिलाने के लिए जाए, ऐसा पति चाहिए था, ठीक है, क्योंकि बहुत ही सुंदर थी ना, तो बहुत ही सुंदर थी तो ऐसा उम्मीद करेगी ना, तो इसीलिए जो है वह हमेशा अपने पति से क्या रहती थी, दुखी रहती थी, परेशान रहती थी। तो प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर क्या हो जाएगा, Matilda was a pretty young lady but belong to a poor family, she was married to a petty clerk, her poverty and lack of recognition made her angry and unhappy. तो यहाँ हर की जगह हिज कर सकते हो प्यारे बच्चों, यहाँ हिज हो जाएगा, यहाँ हिज कर लेना प्यारे बच्चों। हिज के पीछे एक वजह है क्योंकि his poverty मीन्स उसकी गरीबी, गरीबी किसकी बात हो रही है, उसके पति के गरीबी की बात हो रही है, तो इसलिए उसके पति के गरीबी के लिए हम हिज लगाएंगे ना कि हर लगाएंगे। हर क्योंकि अगर उसकी बात होती तो हर लगाते, लेकिन उसके पति की गरीबी की बात है इसलिए अपने पति से चिढ़-, चिढ़ती रहती थी ना, तो क्या हो जाएगा, his poverty and lack of recognition means उसके पति की जो है, आ, या फिर यहाँ पर कर सकते हो the poverty of his husband भी कर सकते हो, तो ऐसे भी कर सकते हो, नहीं तो ऐसे भी सही है। His poverty and lack of recognition made her angry and unhappy, means उसकी गरीबी और पहचान में कमी जो है, प्रसिद्धता जो उसे नहीं थी, यही बात उसे क्रोधित और अनहैप्पी कर देती थी, दुखी कर देती थी। तो प्यारे बच्चों ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर हो गया, एकदम सटीक सा उत्तर हो गया। अब हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर चार की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर चार की तरफ बढ़ने से पहले एक ही बात कहेंगे, जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और Class-10 के सभी बच्चों तक वीडियो को अवश्य शेयर करेंगे। प्यारे बच्चों ये आपकी जिम्मेदारी है और खास करके ग्रामीण क्षेत्र के उन बच्चों तक वीडियो को पहुंचाने की अवश्य कोशिश करना जो बच्चे स्कूल या कोचिंग नहीं जा पाते हैं, जो शिक्षा से दूर हैं, जिन्हें सुविधाएं नहीं मिल पा रही हैं, उन बच्चों तक प्यारे बच्चों वीडियो को अवश्य पहुंचाने की कोशिश करना, ऐसी आपसे अपेक्षाएं रखते हैं। तो चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर चार की तरफ आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर देखिए आपका क्वेश्चन नंबर चार दिया हुआ है। देखिए क्वेश्चन नंबर चार क्या दिए हुए हैं, why she did not want to go for the ball, वह नृत्य सभा में क्यों नहीं जाना चाहती थी। बाल मीन्स होता <coughs> बाल मीन्स हो जाएगा नृत्य सभा में। वह नृत्य सभा में मीन्स डांस क्लास में, वहाँ जो dance class in the sense जो वहाँ पर प्रोग्राम होने वाला था, जो वहाँ डांस का प्रोग्राम होने वाला था मिनिस्टर के घर पर, वह वहाँ क्यों नहीं जाना चाहती थी। Why D why she did not want to go for the ball, वह नृत्य सभा में क्यों नहीं जाना चाहती थी। और बाल मीन्स जो है नृत्य सभा क्यों होता है, हमने इसके पीछे वजह भी बताए हुए थे जब इसका हिंदी एक्सप्लेनेशन बताए हुए थे। तो प्यारे बच्चों हम लोग चलते हैं जो है क्वेश्चन नंबर चार के उत्तर की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर क्या होगा। यहाँ पर देखिए आपका क्वेश्चन नंबर चार दिया हुआ है, why did she, why she did not want to go for the ball, वह नृत्य सभा में क्यों नहीं जाना चाहती थी, मीन्स डांस के लिए क्यों नहीं जाना चाहती थी। तो क्या हो जाएगा, she did not want to go for the ball, वह नृत्य सभा में नहीं जाना चाहती थी, because means क्योंकि she had no good clothes, उसके पास अच्छे कपड़े नहीं थे, एंड ज्वेलरीज और कोई गहने नहीं थे, उसके पास कोई अच्छे कपड़े और गहने नहीं थे, इसलिए वह जाना नहीं चाहती थी। ये प्यारे बच्चों एकदम सटीक उत्तर है, बहुत एकदम छोटे में बहुत सटीक उत्तर है। तो क्या हो जाएगा, she did not want to go for the ball, वह नृत्य सभा में नहीं जाना चाहती थी, because क्योंकि she had no good clothes, उसके पास कोई अच्छे कपड़े नहीं थे, एंड ज्वेलरीज और कोई जो है गहने नहीं थे, इसलिए वह जाना नहीं चाहती थी। तो प्यारे बच्चों ये हो गया क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर हो गया। अब हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांच क्या है और उसका उत्तर क्या होगा। यहाँ पर देखिए आपका क्वेश्चन नंबर पांच दिया हुआ है, how did her husband arrange money for her dress, means उसके पति ने उसकी पोशाक के लिए पैसों का इंतजाम कैसे किया था। तो प्यारे बच्चों आपको पता है कि उसके हस्बैंड ने कैसे पैसों के लिए, अ, जो है अरेंज किया हुआ था। बेचारा जो है चार सौ जो है फ्रैंक रखा, फ्रैंक रखा हुआ था और सब कुछ उसको दे दिया था जो सेविंग अपना बचा कर रखा हुआ था, जो एक बंदूक खरीदने वाला था, ठीक है, लार्क पक्षी का शिकार करने के लिए बंदूक खरीदने वाला था अपने दोस्तों के साथ, तो उसने जो सेविंग रखा हुआ था सारा सेविंग बचा करके इसको दे दिया इसके लिए ड्रेस के लिए। तो जल्दी से चलते हैं प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर पांच के उत्तर की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए आपका क्वेश्चन नंबर पांच दिया हुआ है, how did her husband arrange money for her dress, means उसके पति ने किस तरह से जो है पैसे की व्यवस्था किए थे उसके ड्रेस के लिए, मीन्स उसकी पोशाक के लिए किस तरह से उन्होंने पैसे की व्यवस्था किए हुए थे। तो क्या हो जाएगा, her husband saves four hundred francs to buy a gun to shoot larks, means उसके पति ने बचा के रखा हुआ था चार सौ फ्रैंक, चार सौ फ्रैंक मुद्रा उसके पति ने बचा के रखा हुआ था। टू बाई मीन्स खरीदने के लिए, अ गन मीन्स एक बंदूक खरीदने के लिए, टू शूट मीन्स मारने के लिए, लार्क मीन्स लार्क पक्षी, लार्क पक्षी का शिकार करने के लिए वह एक बंदूक खरीदना, खरीदना चाहते थे और उसके लिए उन्होंने चार सौ फ्रैंक मुद्रा को क्या किया था, बचा करके रखा हुआ था।
He gave this money, उन्होंने इस पैसे को दे दिया, टू हर मीन्स उसको दे दिया, for buy a pretty dress, एक सुंदर ड्रेस खरीदने के लिए, एक सुंदर पोशाक खरीदने के लिए उन्होंने ये पैसे उसको दे दिया। तो क्या हो जाएगा इसका उत्तर, क्या हो गया? Her husband, her husband saved 400 francs to buy a gun to shoot larks. He gave this money to her for, uh, uh, for buy a pretty dress. एक अच्छे ड्रेस को खरीदने के लिए उन्होंने पैसे को क्या कर दिया था, दे दिया था। यही तो होता है बेचारा पति का काम होता है, जो पत्नी कह दी तो मतलब उसका जो है कहना जो है ब्रह्मा की लकीर बन गई, ब्रह्मा की लकीर बन गई तो भैया उसका जो है लकीर बन गई तो उसको पूरा करना बहुत जरूरी है। अगर नहीं पूरा करेंगे पत्नी कह रही तो भैया घर में महायुद्ध नहीं होगा, महाभारत हो जाएगा। तो इसलिए जो है खुश रहने के लिए ना तो पत्नी की कुल बतिया को, कुलबतिया को क्या करना पड़ता है, मानना पड़ता है, हाँ हाँ करना पड़ता है, ठीक है। इसलिए कहेंगे बियाह मत करना कोनो, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 5 का प्यारे बच्चों ये उत्तर हो गया। आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6 क्या है आपका। यहाँ पर देखिए आपका क्वेश्चन नंबर 6 दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 6 क्या है? Why did, uh, why did madam Lodge, uh, Liesel, why did madam Liesel, क्यों madam Liesel leave the ball in hurry, means जो है उस नृत्य सभा को जल्दी में क्या कर दी थी, हरी मीन्स होता है जल्दी में, लीव मीन्स छोड़ दी थी। मीन्स मैडम लाइजेल ने नृत्य सभा को जल्दी क्यों छोड़ दी थी? तो यहाँ पर मैडम लाइजेल, अ, जो है क्या नाम है, लाइजेल, लाइजेल किसकी बात हो रही है, मीन्स मटिल्डा, मटिल्डा का ही नाम लाइजेल भी है। तो मीन्स, अ, मैडम लाइजेल ने नृत्य सभा को जल्दी क्यों छोड़ दिया हुआ था, तो इसका उत्तर पूछे हुए हैं। तो प्यारे बच्चों क्यों छोड़ दिया हुआ था, क्योंकि जो दुपट्टा उन, उन, उसका उनके हस्बैंड ने दिया हुआ था वह उस ड्रेस पे मैच नहीं कर रहा था, इसलिए वह जल्दी छोड़ना चाहती थी। तो ये हो जाएगा प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर 6 का उत्तर, 6 का उत्तर। तो जल्दी से हम लोग इसका रिटर्न में, अ, जो है इसका, अ, जो है आंसर देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 6 का उत्तर क्या होगा। यहाँ पर देखिए आपका क्वेश्चन नंबर 6 दिया हुआ है, why did mad-, uh, madam Liesel leave the ball in a hurry, means madam Liesel ने जो है उस प्रोग्राम को, प्रोग्राम मीन्स नृत्य सभा को जल्दी में क्यों छोड़ दिया हुआ था, एक क्वेश्चन नंबर 6 में पूछे हुए हैं। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, माटिल्डा लेफ्ट दी बॉल। यहाँ पर माटिल्डा हमने लिख दिया हुआ है, या फिर आप मैडम लाइजेल भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, दोनों में कोई भी लिख सकते हो क्योंकि दोनों एक ही हैं। तो माटिल्डा लेफ्ट दी बॉल आप लिख देना, madam Liesel left the ball in a hurry means जल्दबाजी में छोड़ दी थी, because means क्योंकि she did not want to be seen, वह किसी के द्वारा देखी नहीं जाना चाहती थी, with the ordinary, ordinary wrap means उसका जो साधारण सा रैप था, दुपट्टा था, उसके साथ वह किसी के, किसी के द्वारा देखा नहीं जाना चाहती थी। That she carried, जो वह ली हुई थी।
जो वह दुपट्टा, साधारण सा जो दुपट्टा ली हुई थी, उसे कोई देख न ले, इसलिए उन्होंने जो है नृत्य सभा को जल्दी में क्या कर दिया था, छोड़ दिया हुआ था। तो प्यारे बच्चों ये हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स का उत्तर। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का उत्तर क्या हो जाएगा? Matilda left the ball in a hurry because she did not want to be seen with the ordinary wrap that she carried. तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स का उत्तर हो गया। अब हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सात की तरफ बढ़ेंगे, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात क्या है, उसका उत्तर क्या हो सकता है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए प्यारे बच्चों, आपका क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पर दिया हुआ है, how did they manage to buy diamond necklace. उन्होंने हीरे का हार खरीदने का इंतजाम कैसे किया, मीन्स किस तरह से उन्होंने हीरे का हार खरीदा हुआ था, जो उसे बदले में देना था, जो खो गया था उसके बदले में जो हीरे का हार देना था, नेकलेस देना था, किस तरह से उन्होंने इंतजाम इसका किया हुआ था, मीन्स मैनेज किए हुए थे। तो जल्दी से चलते हैं प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन की हम लोग उत्तर की तरफ आगे बढ़ते हैं कि किस तरह से उन्होंने मैनेज किया हुआ था। यहाँ पर देखिए आपका क्वेश्चन नंबर सेवन दिया हुआ है, how did they manage to buy diamond necklace. उन्होंने किस तरह से मैनेज किया हुआ था डायमंड नेकलेस खरीदने के लिए, मीन्स इंतजाम किस तरह से व्यवस्था किया हुआ था। तो क्या हो जाएगा, they already had eighteen thousand francs. उनके पास पहले से कितना था, अठारह हजार, अठारह अठारह हजार फ्रैंक मुद्रा थी। दे हैड, दे ऑलरेडी हैड, या फिर इसे कह सकते हैं they had already eighteen, already नहीं, ऑलरेडी पहले ही लगेगा, they, they already had eighteen thousand francs, उनके पास पहले से अठारह हजार फ्रैंक मुद्रा थी। They had to borrow the rest of the amount, जो बाकी बचे हुए मुद्रा थी, मीन्स उसको इन्होंने क्या किया हुआ था, जो बाकी बचे हुए पैसे थे उसको इन्होंने क्या किया हुआ था, उधार लिया हुआ था। वही दिए हुए हैं, दे हैड टू बारो, उन्होंने उधार लिया था, the rest of the amount, जो बाकी बचे हुए पैसे थे उसका उन्होंने उधार लिए था, लिए हुए थे। They had to make devastating promises, उन्होंने खतरनाक भयानक जो है वादे कर लिए। When he went to borrow money, जब वे पैसे मांगने गए, money from the usurers means सूदखोर के पास, and the whole race of lenders means संपूर्ण जो है लेनदारों के पास जब वे गए थे, देनदार मीन्स देनदार कहेंगे, लेंडर मीन्स जो देते हैं पैसा, देनदारों के पास जब वे गए थे तो उन्होंने खतरनाक क्या किए हुए थे, वादा कर लिए थे, प्रोमिसेस कर लिए हुए थे। तो इस प्रकार से उन्होंने क्या किए हुए थे, पैसे को मैनेज किए हुए थे। तो कितना जो है फ्रैंक की आवश्यकता थी, छत्तीस हजार फ्रैंक की, फ्रैंक की आवश्यकता थी, अट्ठारह हजार इनके पास पहले से था और जो है बाद, बाद में जो बचे हुए थे, बाकी बचे हुए उधार लेकर के किए हुए थे, जिसे भरने में कितना वर्ष लग गया था, दस वर्ष का समय लग गया था। तो ये हो गया प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर सात का एकदम सटीक सा उत्तर। फिर से देख लो, they already had eighteen thousand francs They had to borrow the rest of the amount. They had to make devastating promises when he went to borrow money from usurers and the whole race of lenders. तो प्यारे बच्चों ये हो गया क्वेश्चन नंबर सात का उत्तर हो गया। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ आगे बढ़ने से पहले एक ही बात कहेंगे, जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, Class-10 के सभी बच्चों में वीडियो को शेयर और करेंगे। प्यारे बच्चों इस बात की उम्मीद आपसे, ऐसी आशा आपसे करते हैं। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ क्या है। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ पर दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर आठ क्या है। इज दियर एनी चेंज, क्या कोई परिवर्तन आया था comes to Matilda's life style, Matilda के जीवन शैली में क्या कोई परिवर्तन आया था आफ्टर दी पार्टी में, उस पार्टी के बाद, उस पार्टी के बाद क्या माटिल्डा, मट-, मटिल्डा के जीवन शैली में कोई परिवर्तन आया था? तो प्यारे बच्चों परिवर्तन तो अथाह आ गया था, उसका जीवन एकदम जो है जो एकदम खुशी खुशहाल जीवन फिर भी चल रहा था, सब कुछ एकदम दुखाल जीवन हो गया था। दस साल तक उसने जिस तरह से कर्जे को पटा हुआ है वही जानती होगी, तो इसलिए उसका जीवन पूरी तरह से क्या हो गया था, परिवर्तित हो गया था। तो जल्दी से हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ के उत्तर की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ का उत्तर क्या होगा। यहाँ पर देखिए आपका क्वेश्चन नंबर आठ दिया हुआ है, is there any change comes to Matilda's life style after the party, means party के बाद क्या उसके जीवन में कोई जीवन शैली में क्या कोई परिवर्तन आया था? तो क्या हो जाएगा, after the loss of the necklace means necklace के खो जाने के बाद Matilda's life style is totally changed. Matilda की जो है जो जीवन शैली थी वह पूरी तरह से परिवर्तित हो गई। She had to sacrifice all her comforts, वह अपने सभी आराम को क्या कर चुकी थी, सैक्रिफाइस कर चुकी थी, मीन्स बलिदान कर चुकी हुई थी। And even all her needs to to get money to buy a new necklace, और यहाँ तक अपनी सभी आवश्यकताओं को लगा दी हुई थी to buy a new necklace, एक नए नेकलेस को खरीदने में, and give it to her friend, और अपने दोस्त को देने में, अपने दोस्त को देने में और जो है नया नेकलेस खरीदने में उसने अपने सारे आवश्यकता के पैसों को क्या कर दिया था, लगा दिया हुआ था। तो इस प्रकार से उसका पूरा जीवन क्या हो चुका था, परिवर्तित हो चुका था। उसके बाद से उसकी जीवन शैली पूरी तरह से बदल गई थी। तो क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर आठ का उत्तर क्या हो गया, after the loss of the necklace Matilda's life style is totally changed. She had to sacrifice, sacrifice all her comforts and even and even all her needs to get money buy a new necklace and give it to her friend. तो प्यारे बच्चों ये हो गया क्वेश्चन नंबर आठ का उत्तर हो गया। अब हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ क्या है, उसका उत्तर क्या हो सकता है। यहाँ पर देखिए आपका क्वेश्चन नंबर नौ दिए हुए हैं, देखिए जल्दी से क्वेश्चन नंबर नौ क्या है।
What are the reasons for Matilda's unhappy means what were the reasons means क्या कारण थे for Matilda's unhappiness means Matilda के दुखी होने के कारण, दुखी होने के पीछे मीन्स मटिल्डा के दुखी होने के पीछे कौन से कारण थे? तो प्यारे बच्चों उसके पीछे दुखी होने के पीछे कौन से कारण थे? क्योंकि वह गरीब फैमिली से बिलोंग करती थी, एक गरीब क्लर्क से शादी की हुई थी, वह सुंदर थी, वह लग्जरियस लाइफ चाहती थी, तो इसलिए जो है वह क्या हो रहती थी, उदास रहती थी, मीन्स वह दुखी रहती थी। यही क्वेश्चन पूछे हुए हैं कि what were the reasons means क्या कारण थे for Matilda's unhappiness means unhappiness means Matilda के दुखी होने के पीछे क्या कारण थे। प्यारे बच्चों इसे हम बार बार करें, मटिल्डा करें, मटिल्डा करें हैं, इसे दोनों प्रोनाउंसिएशन, प्रोनाउंसिएशन कर सकते हो, इसे मटिल्डा भी कर सकते हो, माटिल्डा भी कर सकते हो, ठीक है। तो चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 9 के उत्तर की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9 का उत्तर क्या हो सकता है। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर 9 दिया हुआ है, what were the reasons means क्या कारण थे for Matilda's unhappiness, unhappiness means Matilda के दुखी होने के पीछे क्या कारण थे। तो क्या हो जाएगा, Matilda was always unhappy, Matilda हमेशा दुखी रहती थी, because means क्योंकि she was born in a family of clerk, वह जो है एक क्लर्क के परिवार में क्या की हुई थी, जन्म ली हुई थी, वह एक क्लर्क के परिवार में जन्म ली हुई थी, इसलिए वह हमेशा दुखी रहती थी। She had high aspirations means उसकी उच्च जो है एस्पायरेशंस होती थी, इच्छाएं होती थी। शी फेल्ट ग्रीव्ड, वह दुखी महसूस करती थी, एट हर मिजरेबल कंडीशन, अपनी दयनीय स्थिति पर वह दुख महसूस करती थी। शी थॉट, वह सोचती थी that she was born for all delicacies, कि वह जन्म ली हुई है सभी स्वादिष्ट भोजनों के लिए जन्म ली हुई थी है, and luxuries of the world, और संसार के विलासितापूर्ण जीवन जीने के लिए वह जन्म ली हुई है, इस चीज को वह चाहती थी, उम्मीद करती थी। तो प्यारे बच्चों ये हो गया क्वेश्चन नंबर 9 का एकदम सटीक सा बेहतरीन सा उत्तर हो गया। क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 9 का उत्तर, Matilda was always unhappy because she was born in a family of clerks, she had high aspirations, she felt grieved, grieved means होता है दुख महसूस करना, at her miserable condition, she thought that she was born for all delicacies and luxuries of the world. ये हो गया क्वेश्चन नंबर 9 का उत्तर हो गया। अब हम लोग बढ़ते हैं अंतिम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10 क्या है। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों आपका लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 10 देखिए आपका क्या दिए हुए हैं, what happened at the ball means नृत्य सभा में क्या हुआ, what happened at the ball means नृत्य सभा में क्या हुआ, ये क्वेश्चन नंबर 10 पूछे हुए हैं। ये आपका अंतिम क्वेश्चन है, उसके बाद आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आ जाएगा। आपके चार लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन दिए हुए हैं, अगली क्लास में आपको चारों लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन करा देंगे। तो प्यारे बच्चों आज की क्लास के अंतिम क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं अंतिम question what happened at the ball का उत्तर क्या होगा।
यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर 10 दिए हुए हैं, what happened at the ball means ball के स-, अ, नृत्य सभा में क्या हुआ। तो प्यारे बच्चों नृत्य सभा में क्या हुआ था हम लोग उसे देख लेते हैं। At the ball in the minister's house means minister के घर में, अ, घर पर बाल, अ, जो नृत्य सभा में Matilda was huge success means Matilda अत्यधिक सफल हुई। सफल हुई मीन्स जो वह उम्मीद की हुई थी लोग उसे देखेंगे, उसकी प्रशंसा करेंगे, उसके कपड़ों की प्रशंसा करेंगे, उसकी सुंदरता की प्रशंसा करेंगे, वह जो है पूरी तरह से सफल हुई मीन्स जैसा चाहिए थी वैसा हुआ। और वैसो भी मेहरारू को अगर दो तारीफ कर दो ना कि आज तुम बहुत ही सुंदर लग रही हो, तुम्हारा कपड़ा बहुत अच्छा लग रहा है, एकदम फूल करके गुब्बा हो जाएंगे, गुब्बारा हो जाएंगे। तो इसलिए जो है ये जो है ट्रिक होता है, आप लोग जब बड़े हो जाएंगे ना, बियाह हुआ हो जाएगा ना, तो यही ट्रिक अपनाइएगा। हालांकि हमारा भी बियाह नहीं हुआ लेकिन ट्रिकिया को जानते हैं, ठीक है। तो चलते हैं आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। At the ball in the minister's house, और जो बच्चियां क्लास देख रही हैं वो बुरा नहीं मानेंगे, इस केवल जो है आपको हंसाने के लिए ये सारी चीजें बोलते हैं जिससे आप लोग पढ़ते समय बोर ना हो। तो मेरी कि-, मेरी किसी भी बात से आप लोग बुरा ना माना करें। तो प्यारे बच्चों आगे चलते हैं, इसमें उत्तर देखते हैं, फिर से देखते हैं। At the ball in the minister's house means minister के घर पर नृत्य सभा में Matilda was a huge success means Matilda पूरी तरह से सफल हुई। Everyone wanted to be introduced to her, प्रत्येक व्यक्ति उससे परिचय करना चाहता था। यस हाँ, हर ड्रीम वाज फुलफिल्ड, उसके स्वप्न क्या की हो चुके थे, पूरे हो चुके थे। But she lost her necklace, लेकिन उसने अपनी नेकलेस को क्या कर चुकी हुई थी, खो चुकी थी। That was given by her friend, जो उसके दोस्त के द्वारा क्या किया गया था, गिवन किया गया था, दिया गया था, उस नेकलेस को वह क्या कर चुकी थी, खो चुकी थी। तो प्यारे बच्चों ये हो गया क्वेश्चन नंबर 10 का उत्तर हो गया कि यही च-, सारी चीजें नृत्य सभा में क्या हुई थी, घटित हुई थी। तो क्या हो जाएगा, At the ball in the minister's house, Matilda was a huge success. Everyone wanted to be introduced to her. Yes, her dream was fulfilled, but she lost her necklace that was given by her friend. तो प्यारे बच्चों एक क्वेश्चन नंबर 10 का एकदम बेहतरीन सटीक सा उत्तर हो गया। इस प्रकार से आपके जितने भी Short Answer Type Question दिए हुए थे सभी आपके Short Answer Type Question complete हो चुके हैं। अब इसके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन बचे हुए हैं, अगली क्लास में आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन भी कल आपको मिल जाएगा। कल सुबह वाली क्लास में आपको लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन मिल जाएगा। और यदि हाँ, यदि आपका अभी तक आपका प्रोज का 7 चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, पोएट्री में 8 पोएम कंप्लीट हो चुकी है, सप्लीमेंट्री में आपका 7वां चैप्टर चल रहा है, 6 चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, इसमें से कुछ भी छूटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के आप चेक कर सकते हैं, उसमें प्लेलिस्ट बनी है UP Board Class-10 English new syllabus करके आपकी प्लेलिस्ट बनी है, उसमें सारी क्लासेस शेड्यूल वाइज लगी हुई होंगी, जितनी क्लासें अब तक चली हुई हैं सारी क्लासेस शेड्यूल वाइज लगी हुई हैं, तो आप वहां से देख करके सारी क्लासें पूरी कर सकते हैं, वहां से अपना नोट्स कंप्लीट कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों आज की क्लास यहीं कंप्लीट करेंगे, यहीं समाप्त करेंगे। हाँ, क्लास समाप्त करने से पहले एक बात जरूर, एक बात जरूर कहेंगे, जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए थे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और Class-10 के सभी बच्चों में वीडियो को अवश्य शेयर करेंगे। प्यारे बच्चों ये आपकी जिम्मेदारी है और खास करके उन गरीब बच्चों तक वीडियो को जरूर शेयर करना जो बच्चे जो है कोचिंग स्कूल नहीं जा पाते हैं, जिन बच्चों तक जो है शिक्षा का अच्छे माध्यम नहीं पहुंच पाया है, उन बच्चों तो वीडियो को अवश्य पहुंचाने की कोशिश करना प्यारे बच्चों, ऐसी आपसे उम्मीदें रखते हैं। तो आज की क्लास यहीं समाप्त करते हैं। और हाँ, आप जो है इंस्टाग्राम पे भी Diamond Academic Classes सर्च करके आप वहां फॉलो कर सकते हैं और आपको जो है टेलीग्राम पर जो है Diamond Academic Classes सर्च करके आप वहां से भी जुड़ सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, आज की क्लास यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें।